raja tang का संदेश सुनकर फूट फूट कर हंसा, हा हा हा, राजकुमारी हारून तो उन्हें मुझे सौंपनी ही पड़ेगी। मेरी विशाल सेना के आगे टिक नहीं पाएंगे भावी ससुर जी के मुट्ठी भर सैनिक। आक्रमण। राजा गर्भराज की सेना मुट्ठी भरी सही पर हिम्मत के लोहे के साथ टकरा गई दुश्मनों से। राजकुमारी हारून हम सबकी इज्जत है शैतानों, जिसकी रक्षा के लिए हम गर्भा सिर काटेंगे या कटाएंगे। उफ, ई मारो मारो खच। raja tang अपनी विशाल सेना के साथ आगे बढ़ा। सेनापति गर्भहस्त की तलवार दुश्मनों के सिरों की कैद लगाने लगी। खच। युद्ध उतने समय भी नहीं चलेगा raja tang, जितना समय तुझे अपने सैनिकों की खोपड़ियाँ एकत्रित करने में लगेगा। ओह, कमाल की फुर्ती है इसमें। राजा गर्भराज और raja tang के टकराव का कोई निर्णय न निकल सका। तुम इससे भी दोगुनी सेना लेते आते हैं raja tang, किंतु हमारी मुट्ठी भर सेना का कोई मुकाबला नहीं। और फिर सूर्यास्त के साथ ही थमा युद्ध। कल ये युद्ध निर्णायक साबित होगा राजा गर्भराज। रणभूमि में दोनों सेनाएं छोड़ गई अपने जाबाज सैनिकों के शव। युद्ध का परिणाम जो भी हो, पर इन्हें दोबारा जीवन नहीं मिलना था। किसी के जिस्म पर खून की एक भी बूंद देखकर पागल सी होती थी राजकुमारी हारून पर आज ओह, युद्ध में घायल हुए सैनिक, ये सब केवल मेरी वजह से हुआ। आह। इधर महल के एक विशेष कक्ष में राजा गर्भराज के राजा सेनापति गर्भहस्त को बुलवा भेजा। महाराज, रणभूमि में आपके मुझे यहाँ क्यों बुलवा भेजा? एक बेहद आवश्यक कार्य आ पड़ा है तुमसे सेनापति गर्भहस्त। सेनापति गर्भहस्त, अब हम तुम्हें एक बहुत बड़ी जिम्मेदारी सौंपना चाहते हैं। आज रात्रि, बल्कि तुरंत। आपके हुक्म की प्रतीक्षा है महाराज, मैं कैसी भी जिम्मेदारी उठाने को तैयार हूँ। इस सूचना से raja tang के खेमे में भूचाल आ गया। क्या बक रहे हो गुप्तचर, ऐसा नहीं हो सकता। तड़ाक। ओह, विवाह की सभी रस्में पूरी कर ली गई हैं महाराज। नहीं। खच खच आ। पराजय कभी भी स्वीकार नहीं की मैंने, जिस वस्तु को चाहा उसे छीन लिया है। तो ये सुपर स्टोरी और manojcomics की थी, जिसे मैं सोच रहा था काफ़ी दिनों से बनाने के लिए। और ये जब आई थी तो ईयर शायद उन्नीस सौ पंचानवे छियानवे था। इसका एड बेहद शानदार बन पड़ा था। तूफान चल पड़ा राजा गर्भराज के महल की ओर। छीन लाऊंगा मैं राजकुमारी हारून को और कत्ल कर डालूंगा उसे जिसने पहनी होगी हारून के नाम की वरमाला। या युद्ध के सभी नियमों को ताक पर रख दिया था उसने। कत्ल कर डालो दुश्मनों का। इस समय उन्हें कत्ल करना गाजर मूली तोड़ने जैसा होगा। हा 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 हा। आकस्मिक रूप से आगे बढ़ती सेना ने पहरे पर तैनात सैनिकों के छक्के छुड़ा दिए। यह क्या, दुश्मन ने रात्रि में आक्रमण कर दिया, धोखा। सबको सावधान कर दो, जल्दी करो।
पर दुश्मन सेना तो सिर पर आ पहुँची थी। आ, आ खच्च सावधान आ। खेमे में लगी लाशों के ढेर लगाकर अपनी सेना के साथ आगे बढ़ा raja tang. इधर महल में विवाह की सभी रस्में पूर्ण हो चुकी थी। सेनापति गर्भस्थ, आज तुमने हमें एक बहुत बड़ी चिंता से मुक्त कर दिया है। गर्भा और राजकुमारी हारून के लिए मैं अपने प्राणों पर खेल जाऊंगा पिताश्री। तभी महाराज गजब हो गया, दुश्मन raja tang अपनी सेना के साथ मार काट मचाता महल में आ पहुंचा है। क्या कि raja tang? अपनी गर्दनों की खैर मनाओ तुम सब, तुम्हारी गर्दनें उड़ाने आ पहुंचा है अब raja tang की तलवार। आहा राजकुमारी हारून, दुल्हन का तुम्हारा यह रूप तो हमें पागल कर रहा है। इसी लग्न मंडप में अब हम तुमसे विवाह करूंगा। इस लग्न मंडप में अब तेरी चिता चलेगी नीचे। युद्ध छिड़ गया। बिटिया हारून को लेकर तुम जाओ पुत्र, इसे हम देखते हैं। लेकिन गर्भस्थ टूट पड़ा राजा गर्भराज की ओर बढ़ते अन्य सैनिकों पर। आओ तुम सबकी मृत्यु तुम्हें यहाँ खींच लाई है। यहाँ खनाक। इधर राजकुमारी हारून के गुलाबी मुखड़े पर नफरत का सैलाब उठ खड़ा हुआ। इस युद्ध का परिणाम चाहे जो भी हो, लेकिन मैं तुझे ऐसा दंड दूंगी नीच raja tang कि मैं अब तुझे हर पल याद आती रहूंगी। लग्न मंडप सी ही अग्नि धधक रही थी हारून के सुर्ख मुखड़े पर। raja tang के दो टुकड़े कर दिए राजा गर्भराज की तलवार ने। टनाक। घबराइए मत महाराज, मैं आपको मारूंगा नहीं, मैं आपको अपने और राजकुमारी हारून के विवाह का एक एक दृश्य दिखाऊंगा। हा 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 हा। नीच दुष्ट, वार कर हम पर। तो रुक जाओ सेनापति गर्भहस्त, अन्यथा मैं तुम्हारे महाराज की गर्दन उड़ा भी सकता हूँ। और तभी भक आ, इस क्षण की भी तो कल्पना नहीं की थी, किसी का भी ध्यान नहीं था राजकुमार हारून पर। आ दुष्ट नीच, अब तू जब भी स्वयं को देखेगा तुझे हारून दिखेगी। एक पतिव्रता स्त्री पर अब तू अपने को दृष्टि कभी न डाल सकेगा। उधर सैनिक दौड़ पड़े raja tang को बचाने। आ इधर राजा गर्भराज ने अजीब फैसला किया उसका। जाओ ले जाओ इसे यहाँ से, हम इसे प्राणदान दे रहे हैं। पिताश्री, आपने उसे जीवित क्यों जाने दिया? उसका अपराध अक्षम्य था। स्वामी, मैं भी यही चाहती थी कि वह जीवित रहे। पुत्र, उसके लिए ये प्राणदान मृत्यु से भी बदतर साबित होगा। बिटिया हारून ने जो दाग उसे दिया है वह एक सबक है उसके लिए। और इस युद्ध में उसके जान माल की भी बहुत क्षति हुई है, अतः वह दोबारा इधर का रुख न कर सकेगा। इसी बीच हम अपनी सैन्य शक्ति को और अधिक विकसित कर सकते हैं, चाहे इसके लिए हमें अपने पड़ोसी राज्यों की भी मदद क्यों न लेनी पड़े। इसी प्रकार फिलहाल सभी युद्ध की आशंका से मुक्त हुए।
समय पंख लगाकर उड़ता रहा। गर्भा ने एक ही वर्ष में जबरदस्त सैन्य शक्ति प्राप्त कर ली। उधर राजकुमारी हारून ने एक पुत्र को जन्म दिया जो पूरे राज्य में प्रसन्नता फैल गई। आह, अपने पुत्र का नाम मैं हस्तरून रखूंगा। कैसा नाम है प्रिय? अति सुंदर। उधर की इस गुफा में आज एक वर्ष पश्चात पुनः उठी गूंज उठी घोड़े की पदचापें। पूरे एक वर्ष पश्चात ये पदचापें गूंज रही है, लगता है महाराज बाहर आ रहे हैं। हस्तरून के जन्म के ठीक सातवें दिन। राज्य के उत्तराधिकारी को कुल देवता का आशीर्वाद प्राप्त करना आवश्यक है। चलो इस बहाने कुछ देर का एकांतवास होगा। पिताश्री तो सैनिकों के बिना कहीं जाने ही नहीं देते हमें, किंतु नियमानुसार यह पूजा केवल हम तीनों को ही करनी है। पिताश्री अवश्य ही अब भी raja tang से हमारे लिए चिंतित होंगे। कुल देवता के मंदिर की सीढ़ियों पर आगे बढ़े दोनों। और चीख निकल गई हारून के कंठ से। स्तब्ध रह गया गर्भस्थ भी। उफ, यह क्या? आ कुल देवता से पहले अपनी मृत्यु के दर्शन कर लो गर्भस्थ। तो ये फिगर आप देख सकते हैं और इस तरह का पिक्चर और ये क्वालिटी जो राज कॉमिक्स में कभी देखने को नहीं मिली, ये सिर्फ manojcomics में ही देखने को मिलती थी और वो भी ओल्ड उस समय। और तुमने मुझे अवश्य पहचान लिया होगा राजकुमारी हारून, मैं हूँ raja tang। राजकुमारी हारून के चेहरे पर घृणा फैल गई। तुम नीच, हमारी राह रोकने की जरूरत कैसे की तूने? गर्भस्थ का मस्तिष्क भी तेजी के साथ चल रहा था। पूरा शैतान बनकर लौटा है ये। राजकुमारी हारून, मैं खुद और पुत्र हस्तरून निसंदेह संकट में है। राजकुमारी हारून की बात पर raja tang ने खौफनाक अट्टहास लगाया। हा हा हा। राजकुमारी हारून, मैं तुम्हारी राह नहीं रोक रहा, अब तो तुम्हारा तुम्हें मेरा हमराह होना है। हा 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 हा। जाने कैसा तिलिस्म था उसके हाथों में। शू शू। एक गोला आकर फटा गर्भस्थ के ऊपर, दूसरा फटा बालक हस्तरून के ऊपर। उआ उआ आ। दोनों चमत्कार गोले वापस raja tang के हाथों में आ पहुंचे। यह क्या, मैं इसके तिलिस्म में फंस गया हूँ। उआ। हा हा हा, देखा मेरा कमाल तुमने गर्भस्थ, अब तुम मेरी कैद में हो। तड़प उठी हारून। स्वामी गर्भस्थ, हस्तरून मेरे पुत्र, छोड़ दे इन्हें दुष्ट। हा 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 हा। तुम सोच रहे होगे कि मैंने तुम्हें क्यों छोड़ दिया। फिलहाल तुम्हारे स्वतंत्र रहने में ही मेरी विजय है हारून। मैं चाहता हूँ कि स्वयं राजा गर्भराज तुम्हारा हाथ मेरे हाथ में सौंप देने को विवश हो जाए और उसे ऐसा करना ही होगा। हा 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 हा। मैं उसे ऐसा करना ही होगा, मैं उसे विवश कर दूंगा। हा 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 हा। नहीं, रुक जा शैतान, रुक जा उन्हें। मैं विवाहित हूँ, एक पतिव्रता स्त्री का शाप तेरा नाश कर देगा। रुक जा कायर, रुक जा। हारून के बस में नहीं था उसे रोक पाना। हा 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 हा। उसके पीछे पागलों सी भागती चली जा रही थी हारून। नहीं, रुक जाओ, उन्हें छोड़ दो। अचानक ठोकर खाकर बहुत जोर से उछली। आ।
तीव्र करुण चीख से गूंज उठी घाटी। आ फिर न जाने कब होश खो बैठी वह। और बेहद तीव्र बहाव था इस दर्रे का छपाक। सौंदर्य की प्रतिमा समा गई इस दर्रे की लहरों में। राजा गर्भराज के सैनिकों ने कुल देवता के मंदिर का राह का चप्पा चप्पा छान मारा, किंतु कहीं कुछ पता नहीं चला राजकुमारी हारून, सेनापति गर्भहस्त और बालक हस्तरून का। कहाँ जा सकते हैं वे? दुख से छाती फट गई राजा गर्भराज की। नहीं, ढूंढो उन्हें, तलाश करो उन्हें। कहाँ जा सकते हैं वे? कहीं नहीं जा सकते वे मुझसे छोड़कर। तभी खोजी सैनिकों का दूसरे दल का नेता वहाँ पहुँचा। महाराज, कुलदेवता के मंदिर के प्रांगण में अश्वखुरों के चिन्ह मिले हैं। अश्वखुर असंभव। मस्तिष्क में उठ रही थी सैकड़ों शंकाएँ। इस ऊंचाई पर अश्व नहीं पहुँच सकता, वहाँ अश्वखुरों के चिन्ह कैसे बन गए? जाँच के पश्चात अश्वखुरों के चिन्ह मंदिर में खाई वाली सिरे पर जाकर गायब पाए गए। उफ, अश्वखुरों का क्या रहस्य हो न हो मेरे बच्चों के गायब हो जाने के साथ उन अश्वखुरों का कोई न कोई संबंध अवश्य है। अद्भुत सनसनी मचा दी इस सैनिक ने वहाँ पहुंचकर। महाराज महाराज, क्या तुम भी कोई मनहूस समाचार लेकर आए हो? महाराज। भय से रोंगटे खड़े हो गए उस सैनिक के। महाराज, आप स्वयं ही छत पर चलकर देख लें। तुम्हारे मुख पर छाई सफेदी हमें विवश कर रही सैनिक कि हम वही करें जो तुमने कहा। विचित्र अंदाज में सिकुड़ गए थे राजा गर्भराज के नेत्र। उफ, यह क्या है? ये क्या यही लोमहर्षक दृश्य दिखाने के लिए तुम मुझे यहाँ लेके आए हो सैनिक? किसकी उंगलियाँ हैं ये? कहाँ से आ गई छत पर? गर्भराज को एक पत्र सौंप दिया गया। यह पत्र भी इन उंगलियों के साथ ही उस वस्त्र में था महाराज, जिसे एक भयानक सा दिखने वाला पक्षी नीचे गिरा गया है। कैसा पत्र है यह? कांपते हाथों से राजा की उंगलियों ने पत्र थाम लिया। पढ़ते ही मूर्छा सी छा गई उन पर। पत्र हाथ छूट से गिर पड़ा। नहीं, ऐसा नहीं हो सकता। ये उंगलियाँ, ये उंगलियाँ, आई पुयो, संभारो महाराज को। सोना के घनघोर जंगल में एक वृक्ष से दूसरे वृक्ष, फिर दूसरे से तीसरे वृक्ष पर कूदता चला जा रहा था चिंपांजी। ची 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 ची। सोना के जंगलों का बेताज बादशाह महाबली शेरा। दो घंटों से एक भी मछली नहीं फंसी। क्या नदी की सारी मछलियाँ किसी दावत पर गई हैं? और लगता था आज शेरा की किस्मत में मछली नहीं लिखी। अरे चिंपी, यह तो बहुत घबराया हुआ जान पड़ता है। ची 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 ची। क्या बात है रे चिंपी, कहाँ से भागा चला आ रहा है? थोड़ी सांस ही ले ली होती। न जाने क्या कहा चिंपी ने कि मछली पकड़ना छोड़ उछलकर खड़ा हो गया शेरा। कहाँ चिंपी कहाँ? ले चल मुझे, चल ले चल। देर नहीं की महाबली शेरा ने। ओह, अब अगर मैंने एक पल की भी देरी की तो वह शार्क दैत्य मार डालेगा उसे। ठहर जा शार्क दैत्य, क्या करता है? एक निर्दोष अबला के पीछे क्यों पड़ा है? महाबली शेरा के घूंसे से चकराकर गिरा दैत्य शार्क। धड़ाक आ। डर में डूबी ये नीली आँखें हारून की थी। कृपया मुझे बचा लो शार्क दैत्य से। घबराओ मत, तुम स्वयं को बिल्कुल सुरक्षित समझो।
शेरा के आक्रमण के जवाब में भयानक ढंग से गुर्राता हुआ शार्क दैत्य झपट पड़ा शेरा पर। उफ! शेरा पर अपना भयानक जबड़ा फाड़ लिया शार्क दैत्य ने। कड़ाक! इतने भयानक जबड़े को चबाने के लिए मैं अवश्य कुछ दूँगा। और ये ले बेटे शार्क दैत्य, इसकी छाल तेरे पेट की अच्छी तरह से सफ़ाई भी कर देगी। खटाक। वृक्ष की लटाव पर झूलता हुआ तीव्र तीर सी तेज़ी के साथ वापस आया राजा शेरा और खड़ाक। लेकिन इसी के साथ शार्क दैत्य के हाथ में आ गई उसकी एक टांग। हा हा हा, उफ, इसने छोड़ दिया तो मेरी भूरता बने ही बने। आ हा हा हा। बहुत तेज़ी से टकराता हुआ उस वृक्ष से अगर बीच में ही न थाम लिया था उसे। घबराओ मत शेरा, मेरे रहते तुम्हारे जिस पर दुश्मन की एक खरोच भी नहीं लगा सकता। उसे थामने वाले हाथ थे अजगर का। अजगर, तुम जरा ठहरो, पहले मैं उस शार्क दैत्य से मिल लूँ। फिर अजगर ने अपना विशाल रूप, इच्छाधारी रूप दिखाया। ओ या, यह शार्क दैत्य लड़ेगा मुझसे। दुम दबाकर भाग खड़ा हुआ शार्क दैत्य। हा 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 हा, देख लो शेरा, चूहे पानी में भी रहते हैं। हा हा हा। चिंपी ने खुश होकर ताली बजाई। ची ची, तुम्हारी गरज ही सुनकर भाग खड़ा हुआ शार्क दैत्य, लड़ता क्या खाक। हा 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 हा। तुम कौन हो बहन? पृथ्वी की रहने वाली तो दिखती नहीं। हाँ, गर्भा की बदनसीब राजकुमारी हूँ मैं। राम है हारून, सब कुछ कह सुना है उसने। नदी का तीव्र बहार मुझे पृथ्वी पर ले आया। जब होश आया तो शार्क दैत्य को अपनी ओर पाकर बढ़ता पाकर मैं गिरती पड़ती भाग पड़ी और फिर सिसक उठी हारून। न जाने उस शैतान ने क्या हश्र किया होगा स्वामी गर्भहस्त और मेरे पुस्त हस्त पुत्र हस्तरून का। उसके बिना ये जीवन बोझ बन जाएगा, मैं जीवित न रहूँगी। आह, दुखी मत हो बहन, मैंने शैतानों को ख़त्म करने का बीड़ा उठाया है। अजगर तुम्हें तुम्हारी रक्षा का वचन देता है बहन। raja tang का सिर मैं तुम्हारे कदमों पर लाकर डाल दूँगा। अगर ऐसा हो सका तो धन्य हो जाएँगी तुम्हारी ये बहन, तुम जैसा भाई पाकर। अजगर, तुम साथ ही हारून के साथ गर्भा की ओर रवाना हो जाओ। अजगर ने शेरा से विदा ली। अगर ऐसा हो सका तो धन्य हो जाएगी तुम्हारी ये बहन, तुम जैसा भाई पाकर। अजगर, तुम आज ही हारून के साथ गर्भा की ओर रवाना हो जाओ। अजगर ने शेरा से विदा ली। अच्छा शेरा, जिंदगी रहे तो फिर मिलेंगे। आतताइयों की मौत हो तुम अजगर, जिंदगी तुम पर हमेशा मेहरबान रहेगी। अजगर हारून के साथ चल पड़ा। इच्छाधारी अजगर की शक्ति से नहीं बच पाएगा raja tang.
गर्भा के महल पर भी मौत की सी मनहूसियत छाई हुई थी। राजा जहाँ राज था केवल आतंक का। महाराज, महाराज। क्रोधित रो उठे राजा गर्भराज। सैनिक, क्या तुम्हें राज दरबार में प्रवेश का नियम नहीं पता? आवश्यक राज्य कार्य में बाधा पहुँचाने का दंड जानते हो? क्षमा करें महाराज, किंतु बात ही ऐसी है कि मुझे तुरंत आना पड़ा। वही भयानक पक्षी फिर से महल के ऊपर से राज सिंहासन से ऐसे उठ खड़े हुए राजा गर्भराज जैसे वह गर्म तवे में परिवर्तित हो गया हो। ओह नहीं, क्या तुम पुनः वह सब? नहीं नहीं, क्या क्या? महल की छत पर सैनिकों का जमघट लग चुका था। महाराज, यह तो बिल्कुल वैसा ही वस्त्र है जैसा। इसे खोला जाए महाराज, मंत्री जी। उस वस्त्र में लिपटी वस्तु को देखते ही सबके चेहरों का रक्त निचुड़ गया। कटा हुआ पाँव, उफ, ओहो। विशेष कक्ष में लाकर पढ़ा गया वह पत्र। महाराज गर्भराज को प्रणाम। जब तक आप हारून का हाथ स्वयं मेरे हाथ में नहीं सौंप देते, अपने वायदे के अनुसार आपको सेनापति गर्भस्थ के जिस्म का और भी कटे हुए अंग मैं भेजता रहूँगा। कटे हुए अंगों की कोई कमी नहीं यहाँ, कम पड़े तो नन्हे राजकुमार हस्तरून के अंग भी तो भेजने हैं आपको। आप तैयार हो तो महल की मीनार पर एक सफ़ेद ध्वज टांग दे, आपका इकलौता भावी दामाद raja tang. थर थर काँप उठे राजा गर्भराज। नहीं! प्रश्न चिन्ह मंडराए महामंत्री के मुख पर। महाराज, इन पत्रों से साफ जाहिर है कि राजकुमारी हारून raja tang के पास नहीं है। अब सवाल ये उठता है कि अगर राजकुमारी जी उसके पास नहीं है तो फिर कहाँ है? राजकुमार, महाराज, राजकुमारी जी की खोज करनी होगी हमें। लेकिन तब तक तो वह शैतान कटे अंगों से पाट देगा गर्भा महल को। हम विवश हैं महाराज, उस पर आक्रमण भी तो नहीं कर सकते। अगर हमने ऐसा किया तो सेनापति गर्भस्थ और हस्तरून हमें जीवित नहीं मिलेंगे। मौजूदा परिस्थितियों में हमें दो कार्य तो तुरंत ही करने होंगे महाराज। पहला कार्य उस पक्षी को मार गिराने का, जो दो बार महल की छत पर उन कटे अंगों को फेंक गया। दूसरा कार्य राजकुमारी हारून की तलाश का। फिलहाल जब तक हारून हमारे पास नहीं है, हम सेनापति गर्भस्थ और हस्तरून के बचाव के लिए कोई भी कदम नहीं उठा सकते महाराज। आह, कहाँ होगी, किस हाल में होगी मेरी बच्ची हारून? इसी पल राजा गर्भराज बुरी तरह से चौंक पड़े। अरे क्या हुआ महाराज? तुम स्वयं देख लो महामंत्री, अब हम एक पल भी यहाँ नहीं रुक सकते। बाहर का दृश्य देखने के बाद महामंत्री भी वहाँ नहीं रुका था। आश्चर्य, यह तो चमत्कार हो गया। उसी पल महल के छत पर भगदड़ मच गई। आ गया, वही भयानक पक्षी फिर आ गया। उसके पंजों में फिर एक पोटली दबी है। इस बार क्या होगा उस पोटली में?
कक्ष से बाहर निकलते महामंत्री तक भी शोर जा पहुँचा। छत की ओर से यह शोर कैसा आ रहा है? पक्षी अपने विशाल पंख फड़फड़ाता उड़ा चला आ रहा था। क्वैक क्वैक। इसे जीवित नहीं छोड़ना है। महल की मीनारों से इस पर आक्रमण करो। मीनारों से उस खौफनाक पक्षी पर शस्त्र बरसाए गए। मार डालो इसे। सर्र सर्र। उसने पोटली नीचे गिरा दी। क्वाक। शस्त्रों की वर्षा से क्वाक। क्रुद्ध होकर उसने अपनी ताकत का एक छोटा सा नमूना दिखाया। क्वाक। ही। गिरते हुए को नीचे न गिरने दिया इस दूसरे विशाल पक्षी ने। टोंक। अरे, यह दूसरा विशाल पक्षी कहाँ से आ गया? उन्हें मीनार पर सुरक्षित छोड़कर पक्षी तीव्र गति से आगे बढ़ा। हमारे प्राणों की रक्षा करने के बाद अब यह उस पक्षी के पीछे जा रहा है। गैंक। टोंक की ध्वनि के साथ करते उस पक्षी ने पहले खौफनाक पक्षी की राह रोक ली। टोंक। जाता कहाँ है बच्चू, अब तेरा अंत आ गया है। दोनों में टक्कर हुई। टोंक क्वांक क्वांक टोंक। अब तेरा तो अब दम निकला समझ। क्वांक। उधर राजा गर्भराज से आगे बढ़कर राजकुमारी हारून को अपनी छाती से लिपटा लिया था। हारून मेरी बच्ची, कहाँ चली गई थी तू? आ पिताजी, आपके दामाद और नवासे के प्राण संकट में है। तभी उस खौफनाक पक्षी की लाश उसके कदमों में आके गिरी और हारून कह उठी, पिताजी यही है वह इच्छाधारी अजगर जिसने पृथ्वी पर अपने साथियों सीरा की मदद से शार्क दैत्य से मेरे प्राण बचाए और गर्भा में कदम रखते ही हमारे कई निर्दोष सैनिकों को भी बचा लिया। महामंत्री भी वहाँ आ पहुँचा। महामंत्री, इस इच्छाधारी अजगर ने तो कमाल कर दिया, गर्भा पर मंडरा रहे इस आतंक को समाप्त कर दिया। नहीं महामंत्री, गर्भा पर मंडरा रहा आतंक है raja tang, वो शैतान जिसने हमारे दामाद और नवासे को कैद किया हुआ है। तभी महाराज वो छत पर। राजा गर्भराज का संकेत देखकर वह सैनिक चुप हो गया। राजा गर्भराज का संकेत देखकर वह सैनिक चुप हो गया। हारून बेटी, तुम अपने कक्ष में जाकर विश्राम करो। हम अजगर के साथ आगे की योजना बनाकर तुम्हें सूचित करेंगे। जो आज्ञा पिताश्री। पिताश्री का संकेत देखकर वह सैनिक चुप हो गया। क्या हुआ था छत पर? राजकुमारी हारून के जाते ही महामंत्री उस सैनिक पर फट पड़ा। मूर्ख, तुझे राजकुमारी जी के सामने वह सब कहने की क्या जरूरत है? इसे छोड़ो महामंत्री, आओ छत पर चले। तुम भी आओ अजगर। छत पर उपस्थित दृश्य देखकर अजगर की आँखें सिकुड़ गई। उफ, यह हाथ किसका है? हमारे दामाद गर्भहस्त का। हमें नीचा दिखाकर राजकुमारी को प्राप्त करने के लिए वह ऐसा भयानक उपाय का फैला रहा है। मगर यह तो दरिंदगी है। लेकिन हम करें तो क्या करें अजगर, हमारी कुछ समझ में नहीं आ रहा है।
वह मर जाएगी, सब कुछ देख सुन। और नहीं। हारून के इस प्रकार आगमन पर भौचक्के रह गए सब। यह हाथ किसका है? कौन सी बात आप मुझसे छिपाना चाहते हैं? हारून? हाथ की ओर देखते हारून अचानक भयाक्रांत चीख पड़ा। यह मुद्रिकाएँ तो आपने स्वयं दी थी स्वामी। गर्भस्थ को पिताजी। यह मुद्रिकाएँ इस हाथ में कहाँ से आ गई? कहीं यह हाथ? आह, यह हाथ तो स्वामी का ही हाथ है। उन्हीं का हाथ है ये। आ। चकराकर गिरती हारून को अजगर ने संभाल लिया। नहीं, आह, यह दुख मैं, आह मैं। संभलो बहन। वही हुआ जिसका डर था मैं। अगर हारून को कुछ हो गया तो? हारून को कुछ नहीं होगा महाराज, मैंने हारून को उसकी रक्षा का वचन दिया है। बहन भाई के इस अटूट बंधन को कोई भी शैतान तोड़ नहीं पाएगा, बल्कि अजगर तोड़ डालेगा उन शैतानों का सिर। तब राजकुमारी हारून को राज्यवैद्य की गहन देखरेख में विशेष कक्ष में पहुँचा दिया गया। मुझे आज्ञा दीजिए महाराज, अब उस शैतान का अंत करके ही लौटूँगा मैं। कुल देवता तुम्हें कामयाबी प्रदान करे अजगर। ठीक इसी पल raja tang की तिलिस्मी गुफा में। भंवरा की यांत्रिक गड़बड़ी को दूर होने में अभी कितना और समय लगेगा अभियंता, इंजीनियर नखोल? बस महाराज, गड़बड़ी दूर हुई ही समझिए। जल्दी करो नखोल, भंवरा की गड़बड़ के कारण हम गर्भा के दृश्य नहीं देख पा रहे हैं। हम राजा गर्भराज को तड़पता हुआ देखना चाहते हैं। देखना चाहते हैं कि गर्भस्थ और हस्तरून के लापता हो जाने के बाद और फिर महल में कटे अंग मिलने से वहाँ क्या प्रतिक्रिया हो रही है। यह लीजिए महाराज, भंवरा की यांत्रिक गड़बड़ दूर हो गई। वाह, इसकी चमक पुनः लौट आई। नखोल के जाने के बाद, ए जादुई भंवरा, एक एक बरस के मेरे तप के दौरान तू विश्रामावस्था में रहने के कारण अपनी चमक खो बैठा था। पड़े पड़े तो इंसान में भी जंग लग जाता है, किंतु जब नखोल ने तुझे ठीक कर दिया है, चल दिखा मुझे गर्भा महल का दृश्य। और यह वे पल थे जब अर्गा ने, अजगर ने उस पक्षी की लाश राजा गर्भराज के कदमों में डाल दी थी। यह क्या? गभोल की लाश? गभोल मारा गया, मगर कैसे? किसने मारा? भंवरा। यह कौन है? यह तो गर्भा का नागरिक नहीं दिखता। सब कुछ देखने के बाद raja tang का खून खौलने लगा। ओ, यह तो चक्कर है। भंवरा की गड़बड़ी के दौरान कितना कुछ घट गया और मैं कुछ न जान सका। अगले ही पल raja tang के होठों पर भयानक मुस्कान नृत्य कर उठी। हा हा हा, तो इस अजगर को मुझसे मुकाबले के लिए भेज रहा है राजा गर्भराज। हा हा हा। लेकिन वह नहीं जानता है कि अब पहले वाले raja tang और वर्तमान के raja tang की शक्ति में ज़मीन आसमान का अंतर आ चुका है।
अब तो इस खेल का और भी मजा आएगा, क्योंकि अजगर मेरे एक भी सैनिक का मुकाबला न कर सकेगा। पर अब गर्भस्थ के अंग गर्भा भेजने के लिए मुझे एक और गगोल पक्षी की व्यवस्था करनी होगी। उदर की सीमा में प्रवेश करते ही घेर लिया गया अजगर। रुक जाओ, एक भी कदम आगे बढ़ाया तो जान से हाथ धो बैठोगे। तुम कौन हो भाई? मेरी तो तुमसे कोई दुश्मनी भी नहीं है। दुश्मनी की यही वजह काफ़ी है कि तुम गर्भाव से आ रहे हो। हो। कई सैनिकों ने उस पर एक साथ वार किया था। ऊह खच। अजगर सामने हो तो किसी भी प्रतिद्वंदी के पैतरे का यही हसर होता है। मुझ पर तुम्हारे पैतरे नहीं चलेंगे। आ चलेंगे सिर्फ अजगर के दांव पेच। आह उफ खच खचाक। तुम मुझे क्या खाकर खत्म करने आए हो बच्चों? अभी तो तुम्हारे सेहत बनाने के दिन है। धूम। तू मुझे जान से मारना चाहता था ना, तुझे मैं जमीन में गाड़ दूंगा। अन्यथा बता कि raja tang तुझे मुझे कहाँ मिलेगा। तभी एक स्वर गूंज उठा, सैनिकों इसे मौत की ओर रवाना कर दो। ओह, महाराजा टंग का मानसिक संदेश। बता, अन्यथा मैं सचमुच तुझे जमीन में छह हाथ नीचे गाड़ दूंगा। ठहरो ठहरो, बताता हूँ। महाराज तुम्हें मौत में मिलेंगे। मौत भला यह क्या बला हुई? कहाँ है तुम्हारी मौत, महाराज की मौत? बताता हूँ। सैनिक ने बताना प्रारंभ किया। अब तुझे जीवित नहीं रहना चाहिए, क्योंकि अब तुम्हारे महाराज ही अब जीवित नहीं रहेंगे तो उसके सैनिक जीवित रहकर क्या करेंगे। अजगर आगे बढ़ा, ये मौत क्या बला होगी? मौत का रूप देखकर भौचक्का हो उठा अजगर। अब ये आप देख सकते हो, ये शानदार फिगर, ये शानदार फिगर वही manojcomics पब्लिकेशंस की। तो लैंडस्केप मॉडल में आपको दिखा देता हूँ ऐसी शानदार पिक्चराइजेशन। इसीलिए मैं manojcomics का भाई फ़ैन हूँ स्टोरीज़ के मामले में, और आपके लिए यूनिक स्टोरीज़ मैं देता रहता हूँ। ओह, तो यह है मौत, बड़ी विचित्र जगह है। raja tang इसी में कहीं मिलेगा मुझे, पर कहाँ? अजगर ने कदम आगे बढ़ाया, मुझे बेहद सावधानी से मौत में प्रवेश करना होगा। मौत में सारी सावधानियां धरी रह जाती हैं। अजगर अजगर को मौत की आहट मिल चुकी थी। उफ नहीं, धमाके से उसके कान सुन्न हो गए। धड़ाम, बाल बाल बचा। पर मौत में तो कदम कदम पर उसका स्वागत करना था मौत से। ओह यह क्या? सर्र सर्र सर्र। भालों का उस दीवार में कैद हो गया अजगर। अचानक उसकी आंखें हैरत से फैल गई। उफ नहीं, यह भी मौत का एक रूप था। खड़ड़ड़ धड़ाम, मैं ठिया ठीक मेरे ऊपर आएगा। उफ ओह, एक क्षण की भी देरी मेरे शरीर से खून के फुव्वारे उड़ा देगी।
यह पर यह अजगर था। विद्युत की किसी तेज़ी के साथ वह भालों की उस कैद से उछला और सर्राट धम। अचानक तीव्र शोर सुनकर अजगर पुनः उछल पड़ा। धड़ाधड़ धड़ाधड़। यह कैसा शोर आ रहा है? मौत का एक और रूप सामने आ गया था उसके। धड़ाधड़ धड़ाधड़। ओह नहीं, यह चट्टान मेरा भूरता बना देने के लिए आगे बढ़ रही है। इनसे बचना है तो मुझे आग की खाई पर बनी उस पुलिया की ओर जाना होगा। आग की भीषण गर्मी से झुलस उठा था अजगर का शरीर। ओह, यह भीषण ताप जिस्म झुलसाए दे रहा है। तभी रुक जाना पड़ा उसे। मेरे जीवित रहते आग का इस दरिया को पार करने की चेष्टा तूने कैसे की अजगर? अगेन एक सुपर विलेन देख सकते हैं, इसका पिक्चराइजेशन काफ़ी सुंदर किया हुआ है, ज़बरदस्त किया हुआ है। और ये बिल्कुल जैसे इंग्लिश जो कॉमिक्स होती है उसकी तरह लग रहा है। फुर्ती से खींच ली अजगर ने अपनी तलवार, कड़ाक। दुश्मन कुछ अधिक ही फुर्तीला निकला। धड़ धड़ उफ। पुलिया के किनारे ठीक समय पर हाथ लगा। ओह, नीचे आग के अलावा कुछ दिखाई नहीं पड़ रहा है। इनमें गिरने का अर्थ होगा एक भयानक मौत। हा हा हा, अपने ईश्वर का स्मरण कर ले अजगर। तड़ाक। ओह, अचानक गायब हो गया अजगर। अरे कहाँ गया? मैं यहाँ हूँ बच्चे। पुलिया के नीचे से रेंग कर यहाँ पहुँचने में मुझे कितना वक्त लगता है। और अब तू चल आग के दरिया में भूनने। आग की लपटों में खोकर रह गया दुश्मन। अजगर आगे बढ़ा। भीषण उष्मा से बचने के लिए इस स्थान से जल्दी से जल्दी निकलना होगा। शीघ्र ही। यह तो कोई गुफा मालूम पड़ती है। तभी हा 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 हा। अजगर मुझ तक पहुँचने के लिए तुम यहाँ तक आ पहुँचे, तुम्हारे साहस की दाद देनी होगी। कौन raja tang? हाँ, मैं raja tang बोल रहा हूँ। तुम्हारी बहादुरी देखकर मैं तुमसे मुकाबले का बेहद इच्छुक हूँ राजगर। अगर तुम मुझ तक जीवित आ पहुँचे तो मेरी यह इच्छा अवश्य पूर्ण हो सकती है। तुम्हारी यह इच्छा मैं अवश्य पूर्ण करूँगा दुष्ट raja tang. तू इस मौत में कितने भी जाल फैला ले, मैं उन सबको काटकर तुझ तक अवश्य पहुँच जाऊँगा। किंतु जल्दी करना अजगर। गर्भस्थ और हस्तरून की मृत्यु के पश्चात अगर मुझ तक पहुँचा तो क्या लाभ? अजगर उस गुफा में प्रवेश कर गया। जल्दी ही पहुंचूँगा raja tang, क्योंकि तेरी जिंदगी के क्षण अब बहुत कम रह गए हैं। उधर गर्भा महल में होश में आई राजकुमारी पुनः बेहोश हो गई। आह! राजवैद्य जी, कोई खतरे वाली बात तो नहीं है? राजकुमारी हारून ने जिस भयानक स्थिति का सामना किया है उससे अच्छे अच्छे दिल गुर्दे के लोगों पर पाला पड़ जाते हैं महाराज। फिर यह तो मासूम बच्ची है। आह मेरी बच्ची, काश हमने उसे उसी दिन समाप्त कर दिया होता। मौत के उस बीज को तो आज raja tang नाम का वह विष वृक्ष पैदा ना होता।
मौत में आगे बढ़ता चला गया अजगर चौंक कर वहीं रुक गया। खट, ओह, दोनों बंद। ऊपर से रास्ता बंद, दोनों गुफा परिवर्तित हो गई एक कोठरी में। खट्ट खट्ट। एक क्षण भी न गुजरा था कि गुफा की दोनों ओर की दीवारें सरकनी आरंभ हो गई। ओह नहीं, तो यह योजना है यहाँ फंसाकर दुश्मन को मारने की। अजगर ने एक असफल सी चेष्टा की। इस दीवार में रास्ता बनाने की चेष्टा करता हूँ मैं। ओह, हा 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 हा। अजगर इस दीवार को न तोड़ पाओगे, तुम्हारी कब्र यहीं बनेगी। धड़ाक, हा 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 हा। इस पर बल प्रयोग करके इन्हें आगे बढ़ने की रोकने की चेष्टा करता हूँ। और दोनों दीवारें आपस में जुड़ गई। ठक। उस भयानक अट्टहास से गूंज उठी। हा हा हा। गर्भा सम्राट ने इसे भेजा था अपनी लाश बचाने के लिए। इस समय जिसकी लाश के टुकड़े भी एकत्रित नहीं किया जा सके। हा हा हा। यह सैनिक अजगर की लाश का कचूमर बाहर निकालने के लिए वहां पहुंचे थे। अब ये दीवारें टूट जाएंगी और सामने पड़ा दिखेगा अजगर की लाश का कचूमर। किंतु दीवारों के हटते ही उन्हें उछल जाना पड़ा। अरे अजगर कहाँ है? अजगर यहाँ है दुष्टो। भड़ाक। अजगर दोनों सैनिकों से मौत बनकर लिपट गया। तुम्हारे महाराज शायद भूल गए कि उनका सामना इस बार अजगर से पड़ा है, इच्छाधारी अजगर से। आह, जिसके लिए जमीन फाड़ कर निकल जाना कोई बड़ी बात नहीं है। हा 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 हा। दोनों सैनिकों को उसने लाश में बदल दिया। भड़ाक। आह। फिर वह आगे बढ़ चला। raja tang, मैं जैसे जैसे आगे बढ़ रहा हूँ तेरी जिंदगी और मौत के बीच फासला कम होता जा रहा है। तेरी जिंदगी और मौत के बीच फासला कम करने के लिए यहाँ मैं खड़ा हूँ। मैं सू, ओह, इस मैं से भी निपटना होगा। सू, ओह। अजगर ने वह रस्सी पकड़कर तीव्र झटका दिया। हर, पर यह क्या, मैं तो उससे और भी बुरी तरीके से आ लिपटा। यह तो मैंने खुद ही मुसीबत बुला ली। हा हा हा। मैं के आगे किसी की भी नहीं चलती। मैं अपनी धार से तेरे टुकड़े टुकड़े कर दूंगा अजगर। इस मुसीबत से बचने के लिए अपने शरीर पर कछुए की ठोस परत चढ़ानी होगी।
हम्म हम्म।
अजगर की खाल से टकराकर मुड़ गया खंजर। तड़ाक।
ठीक बा।
अजगर ने दोनों हाथों से उसका सिर थाम लिया। अब इस सिर को उखड़ जाना चाहिए मैं की औलाद। ओह, कचाक।
हमार बात के कुछ
अजगर ने वह फौलादी शिकंजे भी तोड़ डाले। कड़ाक कड़ाक। अजगर अब स्वतंत्र था और महल का मुख्य द्वार उसके सामने था। ले देख raja tang, मैं आ गया तेरी मौत बनकर। भड़ाक। तू सचमुच बहादुर है अजगर, जो यहाँ तक आ पहुंचा। अब मैं तेरी लाश के टुकड़े भी राजा गर्भराज के पास भिजवा दूंगा। कुछ कुत्ते केवल भौंकना ही जानते हैं raja tang, हिम्मत है तो कर मुझ पर वार।
सर, तेरा निशाना तो बेहद कच्चा है raja tang. मेरा व्यवहार तेरे एक हज़ार टुकड़े कर देगा अजगर। बुम। एक तीव्र धमाका हुआ और आग का बवंडर सा उठा। हा हा हा, अजगर, अब तेरी लाश ही दिखेगी मुझे। raja tang आश्चर्यचकित हो उठा। ओह नहीं, अजगर कहाँ है? यहाँ। इस बार भी तू मात खा गया raja tang. अवश्य ही यह कोई छलावा है। मुझे वार बेहद सावधानी से करने होंगे। अजगर वार बचा मेरा, वह तो मैं बचाऊँगा ही। अजगर ने उसे एक और उछाल दिया। आह, फर्श के उस हिस्से सहित न जाने कहाँ जा गिरा raja tang. खड़ाक। raja tang अजगर को एक खौफनाक शक्ल में मिला वहाँ। अजगर, अब मैं तुझे यहाँ ज़िंदा नहीं छोड़ूँगा। ओ, इसका तो रूप परिवर्तित हो चुका है। कहाँ गया? मैं भी चलता हूँ नीचे। अब raja tang अपनी शैतानी शक्तियों के इस्तेमाल पर उतर आया था। मेरी शैतानी शक्तियों से तू बचेगा नहीं अजगर। अगले पल बदल गया raja tang का रूप, जिसे मैंने एक बरस के कठोर तप से प्राप्त किया है। अगर तू मुझे ठीक से जानता होता तो raja tang तो कदापि ऐसे बड़े बोल न बोलता। अजगर इस बार चूक गया। खचाक, हा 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 हा। अगले पल अजगर भी परिवर्तित हो गया एक शानदार किंतु खौफनाक रूप में। अब आएगा इस जंग का मजा। भौचक्के से खड़े अजगर raja tang.
गिलास कई गो नीचे गई जब गिलास इहो रह जाई।
आह, खच। यह अजगर भी चूक गया। raja tang ने पुनः नया शरीर प्राप्त कर लिया था। मुझे समाप्त करने का स्वप्न मत देख अजगर, तेरा यह स्वप्न कभी पूर्ण नहीं होगा। फेंच, अब तू मरने के लिए तैयार हो जा। आह। दर्द से कराकर अजगर पुनः परिवर्तित हो गया अपने चिरपरिचित रूप में। मैं तेरा अंत करके ही रहूँगा दुष्ट। आह। अजगर अपनी जान पर खेल रहा था। या ओह, मेरे कवच ने इसके वार से तलवार से बचा लिया। अजगर का भी हाथ छूट गया। आह, खचाक। अजगर के देखते ही देखते एक नया रूप जुड़ा उससे। हा हा, कितने सिर काटेगा अजगर, काटते काटते थक जाएगा तू। raja tang के इस प्रहार ने अजगर को उछाल दिया। धड़ाक। अजगर बाहर की ओर उछला। उफ, अगर शीघ्र ही नहीं संभला तो मेरी मृत्यु निश्चित है। अजगर फुर्ती के साथ इस चट्टान से लटक गया। मैं इस चट्टान शैतान को किस प्रकार समाप्त कर पाऊँगा। अजगर को raja tang भी आता दिखा। अजगर, मौत से बचकर नहीं जाने दूँगा तुझे। दोनों के बीच भयानक जंग छिड़ गई थी। हम में से एक के अंत के साथ ही यह जंग समाप्त होगी। अजगर टंग के वार से तिलमिला उठा। खच सू।
अजगर ने शीघ्र ही बदला लिया। ओह धड़ाक, पर यह वार करने से मैं नहीं चूकूँगा। raja tang सैकड़ों फुट नीचे गहरी खाई में सामने समाने लगा। नहीं raja tang, तू ऐसे नहीं मरेगा। ठुशुम। निहत्थे पर वार करना अजगर की आदत नहीं है। इसे थाम ले raja tang. जूं। raja tang तो उसे न थाम सका, पर उसके शस्त्र से निकला तीर उसके वस्त्रों से अवश्य अटक गया। और जब तक तेरी सांस बची है टंग, तुझे अपनी आँखों से ओझल नहीं होने दूँगा। साथ ही अजगर अपने कुलगुरु जयद्रोण को पुकार उठा, हे कुलगुरु, अपने बच्चे की मदद करो, कोई राह निकालो इस दृष्टि की मृत्यु का। कुलगुरु अजगर की पुकार पर तुरंत प्रकट हो जाएगा। अजगर, इस मृत्यु तब तक संभव नहीं है जब तक इसके गले में देवता का दिया ताबीज है। ओह, अब मैं निश्चित ही इसका अंत कर सकूँगा कुलगुरु। अजगर ने raja tang को ऊपर खींच लिया और raja tang, अब तेरे इस सिर के पश्चात कोई नया सिर प्रकट नहीं होगा। हा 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 हा। तो ये शानदार पिक्चराइजेशन है और ये शानदार स्टोरी है। ये उस ज़माने की बेहद पॉपुलर स्टोरी कॉमिक बुक थी और दो हज़ार के बाद से एक्टिव रूप से ये सब स्टोरी निकलनी बंद हो गई। टोटान सीरीज़ की भी मैंने comics अपलोड की है, मेरे प्लेलिस्ट में है। क्रुकबांड की भी है और जो जितने सुपरहिट कलेक्शन थे उस दौर के मैंने सारे के सारे अपलोड किए हुए हैं। अजगर ने अपने इस तलवार का निशाना इस बार उसकी गर्दन को नहीं बनाया, बल्कि कड़क। raja tang का विचित्र शस्त्र उसके कंधे से उतार लिया। नहीं नहीं, बोल raja tang, अब क्या भी तू नया सिर प्राप्त कर सकेगा? नहीं नहीं। अजगर ने शस्त्र चला दिया जो उसकी एक बाजू उड़ा ले गया। राख आई आह टाक। raja tang तड़प कर चीख उठा, नहीं मुझे छोड़ दो अजगर, मैं तुम्हें मालामाल करवा दूँगा। इतना ही रोया तड़पा होगा गर्भस्थ जब तूने उसके जिस्म के अंगों को काटा होगा। कट कच्चाक, असहनीय पीड़ा से चीख उठा raja tang। मैं मुझे समाप्त खत्म कर दे अजगर, मुझे मार डाल, नहीं तू अब स्वयं ही तड़प तड़प कर मरेगा। नहीं तू स्वयं अभी तड़प तड़प कर मरेगा। वो देख नहीं। अजगर के वहाँ से हटते ही गिद्ध raja tang की बोटी बोटी चबा गए। क्वेंक आ क्वेंक। अजगर ने एक ठंडी सांस ली। आपको सत सत प्रणाम कुलगुरु। अगर आप मेरी पुकार सुनकर यहाँ ना आते तो मेरी जंग शायद मेरी मौत के साथ ही समाप्त होती। अब तुम्हारे जीवन बहुमूल्य है पुत्र त्रिपुंड। कुलगुरु इतने विशाल के लिए मौत में न जाने कहाँ होंगे गर्भस्थ और हस्तरुण। क्या आप इस कार्य में मेरी मदद करेंगे? क्यों नहीं अजगर, अपने नेत्र बंद करो, तुम स्वयं को उन्हीं के समक्ष पाओगे।
अभी चलते हैं इसके थोड़ा सा प्रीवियस स्टोरी पे। ये रा, अजगर राजा टंग मारा जाता है। इस कॉमिक्स का मैंने वीडियो बहुत पहले से बनाने का सोचा था, बहुत अच्छी इसकी कहानी है, अच्छे पिक्चराइजेशन। ये उन्नीस सौ छियानवे में ये शायद आई हुई थी ये कॉमिक्स। और अजगर की इससे लड़ाई होते हुए अब बहुत ये कुछ उसकी सुपर हिट कॉमिक्स में से एक थी उस समय। तौसी और जी अट्ठारह भी कॉमिक्स आई हुई थी, जो बहुत ही फेमस कॉमिक्स थी, उसको भी मैंने अपलोड किया हुआ है। ये सोचा जा सकता है कि उन्नीस सौ छियानवे में ये जो comics जो पब्लिकेशन था वो इस तरह का छियानवे का और भी कॉमिक्स पब्लिकेशन थे, डायमंड, मनोज, राज, तुलसी, लेकिन इस तरह का कॉन्सेप्ट उनके दिमाग में नहीं था। तुलसी कॉमिक्स के जो पब्लिशर थे, राइटर थे, वो तो वेद प्रकाश शर्मा जी थे, वो खुद में एक लीजेंड थे। और उनकी ने और ये देखिए अजगर और राजा टंग से इसकी जो है बात होती हुई और
काहे निकलले नइखी बर्तन में बा सब नइखे निकलले दूगो निकल।
अजगर ने वह फौलादी शिकंजे भी तोड़ डाले। उस महल का मुख्य द्वार उसके सामने था। ये मैं से उसकी शानदार लड़ाई होते हुए अजगर की, तो मैं को ये हरा करके अजगर और आगे निकलता है और मुख्य द्वार के सामने आकर के उसकी फिर से लड़ाई होती है राजा टंग से। ये देखिए राजा टंग का शस्त्रागार और विचित्र दृश्य। यही ऐड दिखाता था उस ज़माने की कॉमिक्सेस वगैरह में, बिल्कुल यही सेम ऐड। और ये राजा टंग और अजगर की लड़ाई होती है, भीषण लड़ाई। मेन विलेन वह तो बचाऊंगा ही। अजगर ने उसे एक और उछाल दिया। फर्श के उस हिस्से सहित न जाने कहाँ गिरा राजा टंग। अब राजा टंग अपनी शैतानी शक्तियों का इस्तेमाल पर उतर आया था। अगले पल बदल गया राजा टंग का रूप। अजगर इस बार निशाना चूक गया, खचा, ओह। अगले पल अजगर भी परिवर्तित हो गया एक शानदार किंतु खौफनाक रूप में। अब आएगा इस जंग का मजा। भौचक्के से खड़े राजा टंग को यह चूक बड़ी भारी पड़ी। ओह, यह अजगर भी चूक गया। राजा टंग से पुनः नया शरीर प्राप्त कर लिया था। अब तू मरने के लिए तैयार हो जाए। आ दर्द से कराकर अजगर पुनः परिवर्तित हो गया अपने चिर परिचित रूप में।
मैं तेरा अंत करके ही रहूँगा दुष्ट। अजगर अपनी जान पर खेल रहा था और raja tang से लड़ाई कर रहा था, किंतु बार बार raja tang का इच्छाधारी रूप उसके सामने आ जा रहा था। Raja tang के इस प्रहार ने अजगर को उछाल दिया। धड़ाक! अजगर बाहर की ओर उछला। उफ, अजगर अगर शीघ्र ही नहीं संभला तो मेरी मृत्यु निश्चित है। तो अजगर यहाँ पे इच्छाधारी रूप में आकर के चट्टान से लटक जाता है। ये मैं वॉइस मोड में ये डाल चुका हूँ, मैं दोबारा से आपको बता रहा हूँ ताकि इस comics को आप फुल एंजॉय कर सके। दोनों के बीच भयानक जंग छिड़ी हुई थी और raja tang का भी हाथ देख सकते हैं आप, काफ़ी ज़्यादा मोटा हो गया था। और ये उसके कुलगुरु प्रकट होकर बताते हैं, अजगर इसकी मृत्यु तब तक संभव नहीं जब तक इसके गले में देवता का दिया ताबीज है। ओ, अब मैं निश्चित ही इसका अंत कर सकूँगा कुलगुरु। तो कुलगुरु जयद्रोण के कथनानुसार वह उसके गले में दिया हुआ ताबीज को काट देता है, जिसके चलते raja tang को अजगर ने शस्त्र चला दिया जो उसका एक बाजू ले उड़ा। खचाक आई खच। Raja tang तड़प कर चीख उठा, नहीं मुझे छोड़ दो अजगर, मैं तुम्हें माला माल कर दूँगा। इतना ही रोया तड़पा होगा गर्भस्थ भी जब तूने उसके जिस्म के अंगों को काटा होगा। खचाक। असहनीय पीड़ा से चीख उठा raja tang, म मुझे खत्म कर दे अजगर, मुझे मार डाल। नहीं, अब तू स्वयं ही तड़प तड़प कर मरेगा। वो देख नहीं। अजगर के वहाँ से हटते ही गिद्ध raja tang की बोटी बोटी चबा गए। क्वैक आ। अजगर ने एक ठंडी सांस ली। आपको सत सत प्रणाम कुलगुरु, अगर आप मेरी पुकार सुनकर यहाँ ना आते तो यह जंग शायद मेरी मौत के साथ ही समाप्त होता। अब तुम्हारा जीवन बहुमूल्य है पुत्र त्रिपुंड। कुलगुरु, इतने विशाल किले मौत में न जाने कहाँ होंगे गर्भस्थ और हस्तरून। क्या आप इस कार्य में मेरी मदद करेंगे? क्यों नहीं अजगर, अपने नेत्र बंद करो, तुम उन्हीं को, तुम स्वयं को उन्हीं के समक्ष पाओगे। नेत्र खुलते ही अजगर ने कुलगुरु का दृश्य पाया और ओ, क्या तुम ही गर्भस्थ हो और यह तुम्हारा पुत्र हस्तरून? हाँ, किंतु तुम? मैं अजगर हूँ, तुम्हें अपनी मुंहबोली बहन हारून के पास ले जाने आया हूँ। फिर शीघ्र ही हारून आँखें खोलो, हारून मैं आ गया, हारून आँखें खोलो। आ। हारून की आँखों में मोती झिलमिला उठे। तो तुम लौट आए और मेरा पुत्र? बहन हारून, मैंने अपना वायदा पूरा किया। अजगर, तुम महान हो अजगर, धन्य हो गई ये बहन तुम जैसा भाई पाकर। इस प्रकार कुछ दिन और रहने के पश्चात अजगर ने उनसे विदा ली। अजगर, तुम जा रहे हो तो ऐसा लग रहा है कि अपने कलेजे से कोई टुकड़ा अलग हो रहा है। मैंने जो संकल्प लिया है महाराज, उसे पूर्ण करने के लिए तो मुझे जाना ही होगा। और अजगर चल पड़ा। ओ भैया, आपकी याद बहुत आएगी। बहन हारून तुम्हें भुला ना पाएगा अजगर। समाप्त। तो ये कहानी शानदार थी। मैं इसको पच्चीसों बार मैं सोचा कि मैं इसको अपलोड कर दूं। तो ये बेहतरीन ये स्टोरी थी Ajgar aur raja tang की, खासकर इसका फ्रंट कवर वगैरह कि आप मैंने जा कर के इसको अपलोड किया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद लगी होगी तो आप कृपया उसे लाइक सब्सक्राइब शेयर ज़रूर करेंगे गाइस। ये रहा इसका फ्रंट कवर, एक बार मैं फिर से आपको दिखा देता हूँ। एंड हो चुकी है। उस दौर में ऐसी जो पिक्चर है और टाइटल सत्ताईसवां ये कॉमिक्स था विशेषांक में अजगर का। ये इसका फ्रंट कवर रहा Ajgar aur raja tang का। तो रिकू दास जी और सत्य का खोज पोस्टमार्टम और कई सारे जो, आ, भाई बंधु लोग हैं जो अक्सर मेरी वीडियो पे कमेंट करते रहते हैं, ये वीडियो मैं उन्हीं के लिए स्पेशली डेडिकेट कर रहा हूँ। आ, खासकर रिकू दास जी जो हमेशा मेरे को <laughs> कमेंट करते रहते हैं, समझाते रहते हैं, उनका कमेंट मेरे को सबसे अच्छा लगता है। मैं चाहूँगा कि रिकू दास जी हमेशा कमेंट करते रहें। फिर से एक दोस्तों आपको एक नए वीडियो में आपको बना करके दूंगा। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care, good bye, जय हिंद।